नया वर्ष आ गया है, आपको जिज्ञासा होगी कि क्या होने वाला है आपके जीवन में। जिज्ञासा तो जिज्ञासा होती है, अच्छा बुरा कम ज़्यादा लाभ हानि जो कुछ भी जितने भी विषय हैं, प्रेम, विवाह, आर्थिक लाभ, संबंध, बच्चों का मामला, पदोन्नति, जानिए। हम लेकर आए हैं आपके लिए भाग्यफल का पिटारा। आपकी राशि के अनुसार, आपकी जन्म राशि के अनुसार क्या आने वाला है आपके जीवन में वर्ष 2022 में। सिंह राशि के हैं आप, लियो, शेर। जन्म के क्षण चंद्रमा सिंह राशि में थे, इसलिए आपकी राशि सिंह हुई। न्यायप्रिय, अनुशासन प्रिय, अपने कामकाज में दखल पसंद नहीं करने वाला, जोखिम लेने वाला, थोड़ा सा टेम्परामेंट हाई मिलेगा तो फास्ट रिएक्शंस, परंतु यह राजसी लक्षणों से युक्त राशि है और ऐसा ही आपका जीवन और बर्ताव रहेगा। इस साल अधिकांश समय शनिदेव मकर राशि में ही रहेंगे। थोड़े समय के लिए अप्रैल के आखिर से लेकर और जुलाई के आखिर तक कुंभ में रहेंगे, फिर मकर में आ जाएंगे। तब असली शत्रु हंता होंगे, ऋण दिलाने की कोशिश करेंगे, शत्रुओं का नाश करेंगे, विवादों का समाधान जल्दी से नहीं होने देंगे। शनिदेव एक बार कुंभ में आ जाएंगे, पर फिर जुलाई के बाद वर्ष भर मकर राशि में ही रहेंगे, इसलिए थोड़ा सा विवादों को लेकर आपको अति सावधानी बरतनी चाहिए। ऋण लेना चाहें तो ये काम आसान कर देंगे, ये ज़रूर है। ये शनिदेव आपको लोन्स दिला देंगे अच्छे अगर आप चाहेंगे तो, या लोन्स को चुकाने के लिए लोन लें तो भी यह साल इस मामले में ठीक जाने वाला है। बृहस्पति विशेष अनुकूल हो रहे हैं इस वर्ष आपके लिए। आप ज़मीन मकान में रुचि लेंगे, किसी मकान में एक्सटेंशन कर लेंगे, थोड़ा काम बढ़ा लेंगे, या नया खरीदने की योजना बनाएंगे, या वाहन नया खरीदने की योजनाएं बनाएंगे। तो इसके साथ ही यह वर्ष आपकी पॉपुलैरिटी के लिए बहुत अच्छा है। आप किसी काम से ख्याति अर्जित करेंगे, प्रसिद्ध हो जाएंगे।
अगर लोगों से मतभेद हैं तो उनमें कमी आ जाएगी। यात्राओं के लिए यह वर्ष विशेष है, बहुत यात्राएं करेंगे आप। अगर विदेश यात्रा की योजना है तो सफल हो सकती है, वरना देशाटन में तो कोई कमी नहीं रहेगी, खूब खर्चा करेंगे। ऐसा इसलिए भी करेंगे कि यह वर्ष अचानक प्राप्तियों का है, अप्रैल से लेकर वर्ष पर्यंत, और ख़ास तौर से तब जबकि बृहस्पति वक्री हो रहे हैं गर्मियों के तुरंत बाद या गर्मियों से शुरू करके दशहरे दिवाली के बीच में जब शनि और बृहस्पति दोनों वक्री रहेंगे, विशेष आर्थिक उपलब्धियों के योग हैं। यह साल संतान के उन्नति का साल है। उनका काम अच्छा चलेगा, किसी एक काम में लापरवाही देखने को मिलेगी, परंतु परीक्षाओं तक सुधर जाएगी। यदि ये व्यापार व्यवसाय कर रहे हैं, संतानें बालिग हैं, तो यह मान के चलिए कि उनकी उन्नति का वर्ष है। बृहस्पति देव चाहते हैं कि आपकी संतान आगे बढ़े। इस वर्ष यदि माता के नाम से कोई काम है उसमें सफलता मिलेगी, माता से नज़दीकी भी बढ़ेगी। माता जिन किसी मामलों को लेकर आपसे अगर असहमत भी होंगी तो यह वर्ष उनका मन बदल जाएगा। आप थोड़ा नज़दीक जाइए तो सही, दूर मत रहिए। यदि आप जन्म स्थान से दूर हैं कहीं तो यह शानदार अवसर है कि इस वर्ष आप पोस्टिंग लेकर नज़दीक चले जाएं या अपने व्यापार व्यवसाय का संबंध आपके जन्म स्थान के आसपास हो। राहु इस वर्ष विशेष उन्नति देंगे आपको, मैनिपुलेशन का काम करेंगे और कोई जोखिम नहीं है, सफल हो जाएंगे।